नमस्कार, आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ में मैं फिर एक बार सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, राजिक कुरैशी महाठग, हजारों लोगों को बेघर कर दिया, हजारों परिवार को बड़े-बड़े सपने दिखाकर उनके सपनों के साथ खिलवाड़ किया, उनके पैसों के साथ ऐश मौज किया, ड्रग खाया और आज क्राइम ब्रांच के हिरासत में है। राजिक कुरैशी, जिसका सबसे एक चहीता एजेंट अफरोज भेरू खान उर्फ अप्पू, अप्पू के नाम से प्रसिद्ध है अफरोज। और सूत्र बताते हैं कि अप्पू राजिक का सबसे चहीता एजेंट था, क्योंकि सबसे ज़्यादा पैसा जमा करने वालों में अप्पू का भी नाम शामिल था। आप हैरान हो जाएंगे अप्पू का घर देखकर, आप हैरान हो जाएंगे अप्पू के किस्से सुनकर। वैसे तो हजारों पीड़ित हैं, लेकिन राजिक कुरैशी कि हजारों पीड़ित में से एक पीड़ित हमारे पास आए, बीसीएन से बातचीत हुई। हम फिलहाल उनका चेहरा, उनका नाम आप तक नहीं बता सकते हैं, लेकिन उनकी जुबानी और उनकी आप बीती, उनकी कहानी सिर्फ सच बीसीएन आप तक लेकर आया है। अ, हमें ये बताइए कि आपने भी इसमें पैसा इन्वेस्ट किया है, तो आप किसके थ्रू पैसा इन्वेस्ट किए?
मैंने तो अप्पू के थ्रू में मैंने डाला था पैसा उसमें।
अच्छा,
तो वो भी वो उसने हमारे पास में आके बोला था कि जैसे दुकान पे आता था वो, तो दुकान पे बोलता था कि देखो लोग कमा रहे हैं, एक का डबल हो रहा है, तुम भी कमाओ, जेवर बेचो, फ्लैट बेचो, डालो,
ऐसा अप्पू खुद आकर के लोगों से, अ, बोलता था कि सब बेच दो,
बेचो, डालो, कमाओ, लोग कमा रहे, तुम क्या कर रहे, तुम भी कमाओ, डबल करो, डालो पैसे।
तो उसने कभी अपने कमाई के बारे में बताया होगा कि मैंने, उसने क्या कमाया, अप्पू ने क्या कमाया?
हाँ, बोला ना उसने कि मैंने भी कमाया वो देखो मैंने भी चालू करा, तो मैंने जब थोड़ा पैसा डाला था तो मैंने अभी दो गाड़ियाँ, बर्कमैन एक जैसे कि बैटरी वाली गाड़ी, दस लाख का सोना, एक फार्म हाउस लिया हूँ मैंने, ऐसा उसका बोलना था कि सब चीज़ें मैंने भी एक के डबल में कमा के लिया हूँ और मेरे पास में इतना पैसा है, ऐसा बोलता था।
ये अप्पू, अ, राजिक से कैसे मिला, इसकी कोई जानकारी है क्या?
नहीं, ऐसा तो कुछ पता नहीं, बस इतना पता था कि वो उधर उसके जीजा की यानी दुकान है सिरनी की, तो वहीं वो बैठे रहता था, तो उधर उन लोग भी उसके साथ के एजेंट लोग भी उधर ही रहते, तो वहीं से उनकी कुछ हुई है, मुलाकात हो गई।
मुलाकात हो गई। अच्छा,
उसके बाद में फिर उन्होंने यहाँ घर पे चालू करे काम, तो घर पे जैसे चालू किए तो शुरू में ही अच्छा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, लोग बढ़ती पे अच्छे थे।
हम्म, हम्म,
डालना विश्वास, क्योंकि सबको विश्वास था, बोलते थे ना वो ऐसा कि ये टेबल पे दे रहे, ये टेबल पे लेना, डालो, मेरा विश्वास करो। अरे वो लोगों को अमीर करने आया है, कच्चे घर को पक्के करने आया है, बिल्डिंगें बनाने आया।
और लोग उसकी बातों में आ भी जाते थे।
आ भी जाते थे लोग, आ भी जाते थे और पैसे डालते भी थे। अब बीस हज़ार तीस हज़ार जिनके रहते थे उनको वो डबल करके दे देता था और बोलता था ये क्या डाल रहे, लाख दस लाख डालो, क्या डाल रहे ज़्यादा से ज़्यादा डालो, ये क्या डाल रहे तुम पचास हज़ार लाख रुपए डालना है, लाख लाख दस दस लाख रुपए डालो, दस हज़ार पाँच हज़ार डाल के क्या करेंगे, ऐसा बोलता था।
ज़्यादा से ज़्यादा डबल।
तो लोग बीस हज़ार मिलते थे तो उसमें और बीस हज़ार मिला के चालीस हज़ार डाल देते थे।
अच्छा बीस हज़ार अगर डबल हो गए तो और बीस हज़ार डाल देते थे।
हम्म। डाल के चालीस हज़ार डाल देते थे। अब जिसके चालीस हो रहे वो अस्सी डाल देता था। यानी लोगों को भी उसने ऐसी लालच दे दिया था कि लोग डालने के बाद में और ला के डालते ही थे।
तो फिर ऐसे भी कुछ लोग होंगे जिन्होंने अपना कुछ बेच दिया होगा, कुछ गहने वगैरह गहन रख लिए होंगे।
बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे आशीर्वाद नगर में दुकान है शटर में सुनार की, अगर उसके पास में आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे लोगों ने वहाँ पर जेवर गिरवी रखे हैं।
अच्छा। तो सोनार की दुकान का कुछ नाम पता है?
नाम नहीं पता है, दो सोनार की दुकान है, एक पीछे शटर में है और फर्स्ट इधर क्या बोलेंगे इसको आश्रम है अपना रोड के ऊपर में, तो आश्रम के बाजू में एक सोनार की दुकान है वहाँ।
ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसी सोनार के पास में जाके गिरवी रखा करते थे उस एरिया के।
हाँ, ज़्यादा ये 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 दो सुनारों के पास में ज़्यादा करके लोगों ने गिरवी रखी है। सब लोग
ये पैसा वगैरह कितने मात्रा में आता था और लोग कैसे गिनते थे, कुछ इस आइडिया है?
पैसा जैसा कोई पचास हज़ार, कोई लाख रुपए, कोई दो लाख रुपए, कोई तीन लाख रुपए देता था तो वहाँ नोटें गिनने की मशीन लगी थी। एक जन पैसे गिनता था, एक जन एंट्री करता था और एक जाके पीछे में पैसा रखता था और अप्पू वहाँ बैठो बात करता था और उनके नाम नंबर लिखता था।
ये जो पैसे लोग देते थे उसका हिसाब किताब कैसे रखता था? कोई स्लिप देता था, पर्ची देता था, कैसे रखता था?
स्लिप वगैरह कुछ नहीं देता था वो, उसके पास में रजिस्टर रहता था, वो रजिस्टर में उनका नाम लिखता था, अमाउंट लिखता था और तारीख लिखता था, बस इतना लिख।
लोग कभी मांगते नहीं थे कि तुम हमको दो स्लिप दो।
वो बोलते थे क्या करना है, लोग जब भी जैसा कुछ लोग ने मांगे कि भैया ये पैसे ले रहे थे उसका प्रूफ क्या है, तो बोलता था मैं बैठा हूँ भाई, इतना बड़ा मेरा घर है, भाई ये टेबल पे दिया ये टेबल पे लेना, आ अबे लोग कमा रहे तुम क्या कर रहे, तुम भी कमाओ लेके जाओ और डालो, ऐसा बोलता था लोगों को।
अच्छा, अप्पू तो अरेस्ट भी हुआ था, तो अरेस्ट होने के बाद, अप्पू के अरेस्ट होने के बाद आ, उसके घर पे जब गए होंगे, उसके भाभी के घर के पास लोग गए होंगे, उसके भाई के पास गए होंगे लोग, उसके उसके ही घर पे मतलब उससे मिलने गए होंगे, तो फिर उसके भाभी उसके भाई लोग क्या बोलते थे?
उसके घर पे, उसके अप्पू के घर पे गए थे लोग। हाँ, उसके भाभी और भाई का कहना ऐसा था कि पैसे तो जो है उसी को मालूम है, उसने किसके पास दिया कहाँ रखा है, पैसे उसी को मालूम है, ऐसा उसका बोलना था। यहाँ ही लिया यही वो पैसे देगा, उसने पैसे रखा है।
आगे की कहानी अगले एपिसोड में हम आप तक लेकर आएंगे। जैसा कि बीसीएन शुरू से हर अपडेट आप तक लेकर आया और बीसीएन ने जब ये आह्वान किया लोगों से कि आप पुलिस के पास जाए, पुलिस स्टेशन में जाए, क्राइम ब्रांच में जाए और आपके साथ अगर ठगी हुआ है तो आप इसकी शिकायत कराएं। दोस्तों, इसका एक बड़ा असर ये हुआ कि सैकड़ों लोगों ने police station Sakkardara, police station Nandanvan, crime branch unit four Nandanvan, ये विभिन्न जगहों पे जा करके लोगों ने अपना अपनी शिकायतें दर्ज करना शुरू कर दी, जिसका एक बड़ा असर हुआ कि एक साठ बासठ लोग सक्करधारा पुलिस स्टेशन में 28 तारीख को गए। यानी कि सैकड़ों लोग जा चुके हैं और सैकड़ों लोग अभी जाने वाले हैं, ऐसा हम बोल सकते हैं। आपसे भी निवेदन है कि आप भी अगर ठगी का शिकार हुए हैं तो तुरंत अविलंब पुलिस को इसकी जानकारी दें। आप देखते रहे INBCN NEWS. आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।